हेलो दोस्तों, वेलकम ओल ओफ यूटूब चैनल, अपना स्टॉक अनलाइसिस, आई होप आप सब अच्छे हैं, दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे, मनुपुरम फिनान्स निमिटेट स्टॉक को लेके, जो कि एक NBFC कंपनी है, और काफी डाउन साइड में स्ट स्टॉक ट्रेट कर रही है, काफी गिरावट स्टॉक में हो चुकी है, Q4 का रेजल्ट आया था कंपनी का, वो भी कुछ खास रहा नहीं, तो स्टॉक को लेके पुरा फंडमेंटली और टेकनिकली अनलाइस करेंगे, पता करेंगे कि अगर आप फ्रेस बाई करना चाहते है, तो आपका स्ट्रेडिजी क्या होना चाहिए, और अगर आपने और बाई करके रहे हैं, तो आपका स्ट्रेडिजी क्या होना चाहिए, तो अन्तिक बना रही है, और अगर चैनले में नए हैं, तो लाइक और सब्सकाइब करके थोड़ा सपोर्ट जरूर कीजिए, तो पहले पहले चलिए बात करते हैं इस टॉक जो एक करती क्या है यानि कि स्टॉक का लाइन अप सर्विस क्या है तो यह जो कमपनी है बेसिकली साउथ इंडिया बेस्ट एक कमपनी है डील करती है मोस्ली गोल लोन के लिए के तो मुथूत फिनान्स एंड मनोपुरम फिनान्स यह कमपनी लगबग एक पेर कमपनी है जो की सेम 1927 में काम करती है इनका में फोकस्ट काम है गोल लोन प्रवाइड कराना और में बिजनिस जो है कमपनी का साउथ इंडिया से आता है अगर बात कर मार्केट कैप का तो मनोपुरम फिनान्स लिमिटेड यह कमपनी का मार्केट कैप है 7897 करोर का मार्केट कैप कमपनी का है यानि कि लगबग 7900 करोर का कमपनी है मनोपुरम फिनान्स लिमिटेड अगर बात करें 52 विक हाइन लो का तो 91 रुपीज का लो और 224 रुपीज का ह आई कंपनी ने एक साल में दिखाया है और अभी स्टॉक ट्रेट कर रही है 93 रूपीज में अगर बात करें डिविडेन का तो करीब सारे अगर बात करें टेकनिकल तो एक साल में कुछ इस तरह का जो है चार्ट पैटन स्टॉक ने बनाया है जो कि आप देख सकते हैं अभी करेंट्ली 50 डियमा से नीचे ट्रेट कर रही है और 200 डेस मुविंग एवरेस से भी नीचे ट्रेट कर रही है यानि की स्टॉक में एक फ्रेश ब्रेकडाउन हुआ है फ्रेश एक जो है स्टॉक में गिरावट दिखा है और स्टॉक का मेजर जो है सपोर्ट रेंज 100 का करीब था एक सो रुपया का करीब करीब जो है स्टॉक का मेजर सपोर्ट था और स्टॉक एक सो रुपया का नीचे अभी ट्रेट कर रही है मेनली मनुपुरम finance का जो है competitors है । अगर बात करे principles का तो quarterly results में last quarter का net profit देख लेते है September quarter में company का Net Profit Tesla 330 करोर का December quarter में company का Net Profit 271 परोर का और March 2022 quarter में company का net profit han का दो सु一 सब्सक्राइब किए तो नेट प्रॉफिट कम्पनी का लास्ट कॉउर्टर से यानि किी डिसंबर क्उवाटर से कम्पनी का नेट फोफिट में कोई चेंज़though नहीं आ है और अगर बात करें सेप्टेम पॉल्ए से अगर क komplett करें तो यहां पर कंपणी का जो है 2020 में 2020 ने कंपणी ने रेविन्यू क्या था वेविन्यु था कमपनी ने 1724 करोड का net profit क्या हुआ है अगर मार्च 2022 क्वाटर का बात करें तो 328 करोड का net profit कमपनी मार्च 2022 क्वाटर में क्या हुआ है यानि कि आप देख सकता है नेट प्रोफिट कमपनी का quarter to quarter डाउन हो रही है और year to year काफी कम stock में जो है करीब करीब 300 करोड का net profit company का कम हुआ है तो यही कारण है कि stock negatively react कर रही है result को लेके क्योंकि net profit company का down हो रही है अगर बात करें borrowings का तो company में अभी currently 24,816 करोड का एक बड़ा amount में कर्ज company में अभी है काफी बड़ा amount का कर्ज है 24,816 करोड का कर्ज अभी company में है अगर बात करें shareholding pattern का तो shareholding pattern में company में आप देख सकते हैं कि promoter या पर hold कर रहे है 31.06 percentage के stake currently FII hold कर रहे है 29 percentage के stake DII hold कर रहे 15.80 percentage के stake और public hold कर रहे है 19.31 percentage के stake तो कुल मिला के काफी diversified shareholding pattern stock में है जो की promoter ने अपना stake को 2019 से जो है as on date same रखा हुआ है FII ने थोड़ा सा decrease किया है DII ने काफी बढ़ाया है holding को और public ने भी अपना stake को बढ़ाया हुआ है तो अगर बात करें overall अगर parameter को देखें तो देखें इसा नहीं है क्योंकि जो है अभी almost मुथूत फिनांस भी जो है almost 52 week low का करीब करीब चल रही है तो जो है एक sector wise खड़ाब एक result company ने year on year या फिर quarter to quarter पेस किया है ऐसे मनुपुरम Finance Limited यह काफी well known और काफी बढ़ा brand है अगर South India best अगर बात किया जा साउथ इंडियन company में तो काफी बड़ा एक company है मनुपुरम Finance Limited branded company है अभी 93 रूपीस में stock trade कर रही है अगर कोई buy करके रखें long term के लिए तो hold कर सकते हैं अगर कोई fresh buy करना चाहते हैं तो जैसी 100 करेगा और सस्टेंड करेगा stock में आप buy करके hold कर सकते हैं क्योंकि यह जो सेक्टर है overall काफी काफी अच्छा और काफी low risk वाला काम वाला जो है अन्वी FC काम है क्योंकि good loan provide कराती है with security जो है एक loan भी provide कराते हैं और interest भी कमाते हैं तो काफी अच्छा कंपनी है मनुपूरम फिनांस लिमिटेड रेजल्ट देखें एक दू क्वाटर में रेजल्ट खराब भी हो सकता है लेकिन अगर long term में अगर देखें तो कंपनी काफी अच्छा है तो यह व्यूज की अगर आप फ्रेज भाई करना चाहते हैं तो 100 रुप्यक्ट उपर आप फ्रेज भाई कर सकते हैं तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू